नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पूर्वी सिक्किम के छांगू नाथुला घूमने गए 800 से अधिक टूरिस्ट बुधवार को खराब मौसम और बर्फबारी के कारण फंस गए। इन टूरिस्ट में बुजुर्ग महिला और बच्चे भी शामिल हैं। सूचना मिलते ही भारतीय सेना की त्रिशक्ति कोर के जवानों ने तत्काल कार्रवाई करते हुए फंसे टूरिस्ट को बचाया। दोपहर में अचानक मौसम ने करवट बदल ली और बारिश शुरू हो गई। पारा नीचे गिरते गिरते ही राज्य में ऊंचाई वाली जगहों पर बर्फबारी शुरू हो गई। बर्फबारी के कारण वाहनों का आवागमन ठप हो गया और पूर्वी सिक्किम के टूरिस्ट स्पॉट छांगू नाथुला घूमने गए टूरिस्ट रास्ते में ही फंस गए। भारतीय सेना ने प्रेस बयान में बताया कि बचाव अभियान रात तक चलता रहा। टूरिस्ट को सुरक्षित क्षेत्रों में लाया जा रहा है। उन्हें ठहरने की जगह, गर्म कपड़े, मेडिकल मदद और गर्म भोजन दिया जा रहा है। फंसे हुए टूरिस्ट को ठहराने के लिए सैनिकों ने अपनी बैरकें खाली कर दी है। सैनिकों के तुरंत एक्शन से टूरिस्ट को काफी राहत मिली। टूरिस्टों को मौसम ठीक रहने पर गुरुवार को राजधानी गंगटोक लाया जाएगा।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।